रोजाना काम आने वाली छोटी छोटी बातें जिसे जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। समय निकाल कर ज़रूर पढ़े। एक, नहाते समय पेशाब आना यह किडनी के कमज़ोर होने की निशानी होती है। दो, अश्वगंधा का लगातार सेवन करने से वीर्य बढ़ता है और गाढ़ा बनता है। तीन, यदि आप अंडा नहीं खाते हैं, दूध नहीं पीते हैं तो आप मूंगफली खाकर भी अपने शरीर में पोषक तत्वों की कमी को पूरा कर सकते हैं। चार, छोटी इलायची खाने से रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है। पाँच, ब्रेस्ट का साइज बढ़ाने के लिए मेथी के बीजों का पानी पी सकते हैं। छः, भोजन के साथ कच्चा प्याज खाने से बीपी कंट्रोल रहता है और नसों की ब्लॉकेज ठीक होती है और याददाश्त भी बढ़ती है। सात, एक चम्मच दही में चुटकी भर कॉफ़ी मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा साफ होता है और काले धब्बे भी दूर हो जाते हैं। आठ, सरसों का तेल नाक में डालकर सोने से पेट कभी बाहर नहीं आता। नौ, रात का खाना खाने के बाद अगर आप तीन से चार इलायची चबाकर गर्म पानी के साथ खा लेते हैं तो आपके बाल जड़ से मजबूत हो जाते हैं। दस, एक महीना लगातार काजू खाने से आपके बाल मजबूत हो जाएंगे और झड़ने बंद हो जाएंगे। ग्यारह, गर्भवती महिलाओं के लिए नाशपाती का सेवन करना अमृत के समान माना जाता है। बारह, जिस घर में मक्खियों ज्यादा होती हैं उसे घर में बीमारियां भी ज्यादा आती हैं। तेरह, उबले हुए चने खाने से कभी भी याददाश्त कमजोर नहीं होती है। चौदह, गुनगुने पानी में शहद डालकर पीने से कभी भी गुर्दे की बीमारी नहीं होती है। पंद्रह, जो लोग बिना हाथ धोए खाना खाते हैं वह लोग जल्दी बीमार पड़ते हैं। सोलह, अनार खाने से शरीर की कमजोरी दूर होती है। सत्रह, अगर आपको नींद नहीं आती है तो नींबू को चाट ले, इससे नींद अच्छी आएगी। अठारह, बालों में चमक लाने के लिए नहाने से तीस मिनट पहले नारियल का तेल लगा ले और बालों को धो ले, बाल चमक जाएंगे। उन्नीस, खाना खाने के तुरंत बाद चाय कभी नहीं पीनी चाहिए, इसे खाना अच्छी तरह पच नहीं पता है और ना ही हजम होता है। बीस, अगर आप पैदल चलते चलते थक जाते हैं तो चलने से पहले थोड़ा सा पानी पी ले और फिर चलना शुरू करें, इससे कमजोरी नहीं आती और थकावट भी महसूस नहीं होती है।
अगर आपको यह टिप्स पसंद आई हो तो जल्दी से इसे शेयर कीजिए और ऐसी ही और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद। तैतालीस।